नमश्कार दोस्तों मैं हो अर्मिन दसूरी जटसेट इमिग्रेशन से और आज किस वीडियो में मैं आपको ये बता दूँ कि कोविड की इस तफ सिटुएशन में भी कैनाडा में कुछ ऑक्यूपेशन में जोर शोर से हाइरिंग चल रही है जी हाँ दोस्तों जोरों शोरों से हाइरिंग चल रही है इन ऑक्यूपेशन में और ये तीन ऑक्यूपेशन हैं चुकिंग, नर्सिंग, एंड फार्मिंग जी हाँ दोस्तों अगर आपका एक्सपीडे के बारे में आपको आपको आइडिया दे देता हूँ कि क्या requirements हैं इन categories में qualify के लिए तो trucking से start करते हैं trucking में अगर आपका ढ़का दो से तीन साल का experience है अगर आपका experience मिडल इस्टन countries का है Middle Eastern यानि कि Dubai हो गई या फिर उसके आसपास की countries का अगर आपका कोई experience है तो वो सोने पे सुहागा वाली बात हो जाएगी, आप बहुत अच्छे से qualify कर सकते हैं, तो अगर आपका दोस्त से 3 साल का experience है और आपके IELTS में 5 bands है, minimum 5 bands each module में चाहिए, तो IELTS में 5 bands है और आपकी education 10 plus 2 है, तो दोस्तों आप बहुत अच्छे से qualify कर सकत हैं और आपके चांसे जो है वीजा मिलने के बहुत बढ़ जाएंगे, तो अगर आपको लगता है आप ये तीनों criteria मीट करते हैं, तो प्लीज हमारी team को नीचे दिये गए नंबर पर संपर करें, दूसरी category है हमारी nursing, nursing में भी हमें IELTS में 5 bands चाहिए, minimum 5 in each माट्यो, and उसमें experience जो है, हमें experience भी 2 years का minimum चाहिए, minimum 2 हो तो बहुत अच्छी बात है, and as far as education is concerned, इसमें बहुत लोग सोचते हैं कि सिर्फ 10 plus 2 से ही qualify कर सकते हैं, लेकिन ये misconception है बहुत लोगों का, इसमें 10 plus 2 नहीं, 10 plus 2 plus 1 year तक की education जड़ूरी है, one year जो है आपका कोई diploma course हो सकता है, या किसी पी तरह का एक साल का आपका course हो, तो वो count किया जाता है, it'll be better अगर आप आपने bachelor's की हुई है, nursing में bachelor's की हुई है, या आपने master's की हुई है, तो वो भी बहुत अच्छा रहेगा, तो ये तीनों चीज़ें, यानि कि IELTS में 5 bands, experience 2 years, and bachelor's degree है आपकी, तो आप इसमें qualify कर सकते हैं, next comes farming, farming, जब हम सोचते हैं, जब ये word सुनते हैं, तो हमारे दिमाग में अफसर आता है, खेती बारी, तो खेती बारी, तो farming है ही है, लेकिन farming और भी तरीके के होती है, जैसे कि dairy farming होगे, तो dairy farming को भी, farming ही का जाता है, तो dairy farming को आपका experience है, अगर और आपका खेती का भी experience है, तो इसमें 2-3 साल का experience काफी रहता है, and the good part about this category is कि इसमें education जो हमें 10th grade की ही चाहिए, अगर 10th grade की education है, आप CLB 4 score कर सकते हैं, CLB 4 यानि कि आपको 4 से सादा किसी में score नहीं करना है, तो then you could qualify under this category, तो दोस्तों, अगर आप इन तीनों में से किसी भी field में से हैं, और आप criteria meet करते हैं, तो please हमारी team को नीचे दे गए नंबर पर संपर करें, and we will see how we can bring you here, किस तरह से हम आपको यहाँ पर immigrate करने में आपकी सहायता कर सकते हैं, दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, मैं फिर मेलूंगा एक और वीडियो के सा करना wayँ हैं, चिर मेलुकल हैं, वीडियो आपका..